नमस्कार किसन साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फीर से मालवा की गेती योट्यूटूप चैनल पर किसन साथियों जैसा कि आप जानते हैं कि अभी लसुन का बाजर काफी तेज बना हुआ है और किसन भाईयों को अपनी उपच का अच्छा पैसा भी मिल रहा डेर सारी मात्रा में किसंद भाईों ने इस बीच को खरीदा है और अब भी खरीदारी जारी हैं कुछ किसंद भाईों ने इस वेराइटी को लगा भी दिया है और कुछ किसंद भाई लगाने के तैयारी में हैं कुछ किसंद भाई ने खेट खाली सोड़ दिये तो तो कुछ किसान साथ्यूं यह बारिश नहीं होती हैं तो बीज का पेसा भी टूब जाएगा, किसान साथ्यूं यह तो बवाद से ही कम ना करता हो कि अच्छी बारिश हो, कोई तालाब सब लबा लब हो जाए, ताकि हमारी नेक्टर फसल चाही हो लसन हो गेव हो, चना हो, सरसों कोई से भी हो अच्छी हो और किसन सत्य ये आप भी इस भर लचून लगा ॐँती की तो ाप थोड़े से सपितर में लगाएं बहुती महेंगा ओर ख़्योंस जिसा कि आप जानते हैं कि इस अधने घिमांड हैं या इतनी मांगत जिंद भाई इसे इतने लिया है तो इस सबसे हम देखें जितने बीच की ख़ड़ी की जा रही है और उसकी यह बुआ हो जाती अच्छी बारिश हो जाती है तो किसल साथियों पेदावार भी हमें अच्छी देखने को मिल सकती है और यह तो एक ऐसा सटा किसल साथियों लसुन और प्याज का लग जा दो फवे हमें लसुन का अच्छा दाम मिलता रहता है गरुल खवत हमारे अतनी लसुन की नहीं है इतनी विदेशों हुआ है यदि एक्सपॉर्ट परवर चलता रहता है तो हमें लसुन के अच्छे प्राइज मिल जाते हैं लेकिन आप देख पाते हैं इस सरकार की निती इस समय आप देख पारे होंगे कि सोयाबिन के भाव कहाप से कहां आ गए हैं और यहाँ पर सोयाबिन की इतनी अच्छी पेदावर होने के बावजूद भी सरकार विदेश से तेलो को और सोयाबिन जो का पॉम आयल वगएर आता हैं उनको आयात कर रही हैं और यही निती यदि किसान विरोधी निती यदि लसुन पे लगव हो गई तो किसान साथियों लसुन का भाव क्या जाएगा एक विरोधी का प्राइज अभी 50,000 के आसपास हैं और किसान साथियों वो कितने सेत्र में आता है उस पे कितना खर्चे करना पड़ता है उसके बाद उसमें कितनी लागत आ जाती है उसके बाद उसकी कितनी पेदावर होती है और वो क्या भाव विकेगा आपका ये कुछ क के उपर लगाए अपनी हैसिएत की उपर लगाए देखा देखे बिलकुल ना करें और चैसा की माना जा रहा है कि जिस पसल की अच्छी पेदावर होती है उसका मार्केट प्राइस उल्टा हो जाता है एक मजदूर को एक अच्छा वर्गर करने में फेक्टर में उसे बोनस दिया जाता है लेकिन यहां किसान के लिए बिलकुल विपरी थे यदि वो अच्छा माल पेदा कर देता है तो उसकी चीजों का ओर भी भाव गिर जाता है किसल साथियों इस सेजन में आपने देखा है होगा पिछले वर्ष जो रभी का सेजन निकला है उसमें गेहों की फस उनकी बुआ उटी की हुई उसके बाद अच्छे बारी होती है और देशी लसून जीटू लसून या जितने भी विरेक्टे हैं लसून की होती है तो आगे चलकर इसका क्या मार्केट प्राइज रेने की संभावना है आप खूद अंदाजार लगा सकते हैं तो किसल साथिय भले ही आप लगाए कोई दिक्कत नहीं सभी फसलों की खेटी करना है और खेटी करना रिस्क है लेकिन डिस्क भी एक सीमा होती उसी तक लगाना चाहिए किसल साथियों जान बुचकर अंधे कोई में कुदना बिलकुर बेकार हैं अपने परिवार को और अपने आर्थिक स् लगाए और अपनी हैसियत हिमत की आधार पर लगाए अच्छी बारिश होतों लगाए किसल साथियों नए तो आप बाद में सिजाई क्या करेंगे सिजाई का साधन आपके पास अवेलिबल होना चाहिए जो आखरी तक आपकी पसलिकी सिजाई कर सकें इस बात को ध्यान आएगी और कुछ किसंद भाईयों को यह पसंद ना भी आएगी क्योंकि इसे शब्दों को मैंने प्रियोख कर लिया कि उनकी हिम्मत साइट तूट सकती हैं तो उनकिसंद भाईयों से मैं शमा मागता हूँ फिर मिलते हैं किसास अच्छी एक नई वीडियो में एक नई जन करें के साथ तब तक के लिए पहल रखी का अपना अपने प्रिवार का और अपनी फसलों का वीडियो देने अपने बुद बुद दन्यवाद जेख हिंज जेवन जेख सांग